Hello friends, welcome back with Anulekha kitchen recipe. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पनीर की बहुत लाजवाब सब्जी, जिसे आप खाएंगे तो यकीन मानिए आपको ढाबे की और रेस्टोरेंट की याद ज़रूर आएगी। वैसे तो आपने ये सब्जी बहुत बार बनाई होगी, पर एक बार इस तरीके से ज़रूर बना के देखिए। तो फिर चलते हैं। यहाँ पर मैंने पैन लिया है, इसमें मैंने एक टीस्पून ऑयल लिया है। अब ये ऑयल गर्म हो गया है। अब मैं इसमें पनीर के क्यूब्स को डाल दूँगी वन बाय वन और इसे हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे दोनों साइड से। तो यहाँ पर ये देखिए पनीर मैंने पूरे डाल दिए हैं। अब हम इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं। यहाँ मैंने आधा आधा चम्मच हल्दी और चिल्ली पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला का पाउडर लिया है और जिसे मैंने पूरे पनीर पे डाल दिया है। अब इसे आप अच्छे से सभी पनीर पे फैला दीजिए और वन बाय वन इसे पलट दीजिए। ये देखिए, जब पनीर एक साइड से हो तो दूसरे साइड से भी इसे पलट के पका लीजिएगा हल्का सा। अब यहाँ पर पनीर हो चुका है, मैं इसे प्लेट में बाहर निकाल लेती हूँ। तो इस तरीके से हम पनीर को हल्का सा दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा रोस्ट करके बाहर निकाल लेंगे। अब इसी तेल पे मैं कटे हुए शिमला मिर्च, लाल शिमला मिर्च, हरी शिमला मिर्च और एक प्याज को मैंने बड़े बड़े चॉप्ड कर लिए हैं स्क्वायर साइज़ में, और इसी कढ़ाई पे मैं हम इसे हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। आपको इसे बिल्कुल गलाना नहीं है, इसे आपको हल्का हल्का रोस्ट बस करना है कि इसमें से कच्चापन आ जाए। अब मैं इसे बाहर निकाल लूँगी। ये देखिए, लगभग इस तरीके से आपको हल्का हल्का इसका कच्चापन हटाना है और इसे आप एक प्लेट पे निकाल लीजिएगा। तो अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप में। यहाँ पर मैंने पैन लिया है, उसमें एक चम्मच ऑयल लिया है। इसमें दो मैंने दो से तीन हरी मिर्च, छोटा सा आधा पीस अदरक और लहसुन लहसुन भी रख ली है मैंने दस से बारह कलियाँ, और एक बड़ी कटी हुई हरी मिर्च और दो बड़े कटे हुए प्याज इसमें हम ऐड कर लेंगे। और चार टमाटर मैंने काट लिए हैं बड़े बड़े, उसे भी हम ऐड कर देंगे। और सात से आठ मैं यहाँ पर काजू ले रही हूँ, या फिर आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर दस से बारह लिए हैं, सात से आठ से दस से बारह लिए हैं। और इसे हम हल्का सा कर लेंगे रोस्ट। मीन्स रोस्ट मीन्स आपको हल्का सा इसे पकाना है, ज़्यादा इसको गलाना नहीं है। और इसे ठंडा करके देखिए लगभग ही हो चुका है। ठंडा करके हम इसका रेडी कर लेंगे पेस्ट, जो हम अपने मसालों में यूज़ करेंगे। अब इसी पैन पे मैंने ले लिया है दो चम्मच बड़े ऑयल और उस पर मैं डाल दूँगी घी। दो चम्मच मैंने घी लिया है। अगर आपके पास घी ना हो तो आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं, बटर ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। पर ये देखिए घी अब मेल्ट हो गया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी एक चम्मच जीरा पाउडर। यहाँ पर मैंने एक चम्मच जीरा पाउडर लिया है और आधा चम्मच मैं इसमें हींग डाल दूँगी। ये देखिए हींग डालना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि आपको गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम ना हो। और यहाँ दो से तीन तेज़ पत्ता मैंने डाल दिया है और छोटा सा मैंने दालचीनी का दो टुकड़े लिए हैं। अब इसमें दो खड़ी लाल मिर्च, दो से तीन खड़ी लाल मिर्च डाल के हम इसे भून लेंगे। अब हल्का सा मैं इसमें देखिए टेस्ट बढ़ाने के लिए कसूरी मेथी यूज़ करूँगी। तो अब जब तेल में आप कसूरी मेथी डालते हैं ना तो उसकी बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है कसूरी मेथी का। तो धनिया और कसूरी मेथी आप बीच बीच में डालते रहिएगा। अब यहाँ पर मैं देखिए हो चुका है रेडी किया हुआ पेस्ट, जो टमाटर काजू वगैरह के थे, रेडी किया हुआ पेस्ट मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। अब हम इसे अच्छे से इसे हम अच्छे से पकाएंगे जब तक कि इसका कच्चापन ना चला जाए और हल्का सा ये तेल ना छोड़ दे। तो ये देखिए यहाँ पर ये देखिए बढ़िया सा आ गया है। अब कुछ मसाले मिला देते हैं। एक चम्मच मैंने थ्री फोर चम्मच मैंने रेड रेड चिली पाउडर लिया है, कोरिएंडर पाउडर लिया है, धनिया पाउडर थोड़ा सा आधा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर लिया है, नमक स्वाद अनुसार लिया है। और यहाँ पर डाला है मैंने हमारा किचन किंग मसाला, जो मैंने आध वन फोर्थ टीस्पून ही लिया है। मसालों की क्वांटिटी आप अपने पनीर और सब्जी के अकॉर्डिंग रखिएगा और आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग ही रखिएगा कि आपको ये कितना पसंद है तीखा वगैरह। तो ये देखिए यहाँ पर अब ये इन मसालों को मैं अच्छे से पका लूँगी। इसमें अभी मैं थोड़ा सा और कश्मीरी लाल मिर्च डाल देते हैं, जिससे कि इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। जैसे कि आप जानते हैं ये तीखी नहीं होती है। पनीर मसाला मैंने आधा डाला है, वन फोर्थ टी स्पून, और आधा मैं बाद में डालूँगी। अब इन मसालों को हम अच्छे से पका लेंगे। हरी धनिया चॉप्ड की हुई बीच बीच में आप डालते रहिएगा, जैसे मैंने अभी डाला है। और अब मैं इसमें कसूरी मेथी थोड़ा सा डाल के इसे ढक के दो से तीन मिनट इसे पका लूँगी। ये इसे ढकना मैंने इसलिए ज़रूरी समझा कि आपके तेल के छींटे चारों तरफ ना आए। ये देखिए बढ़िया सा तेल छोड़ दिया है, मीन्स हमारे मसाले पक गए हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी हमारे घर की फ्रेश क्रीम मैंने ऐड की है, जो दूध से निकल है, मैंने निकाल के रखी थी ताज़े दूध से। आप चाहे तो अमूल क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं या इसे इसकी भी आप कर सकते हैं, बट मैं एडवाइस दूँगी कि इसे ज़रूर डालिएगा। अब मैं इसमें फ्राई किए हुए जो हमारी हरी शिमला मिर्च, लाल शिमला मिर्च और प्याज मैंने फ्राई करके रखे थे हल्के हल्के, जिसका कच्चापन निकाल दिया था, अब मैं इसमें ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। ये देखिए बढ़िया सा मिक्स हो गया है। अब इसमें ऐड कर दूँगी मैं पनीर जो मैंने ऑलरेडी फ्राई करके रखे थे। ये देखिए अब इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करके, ये देखिए बढ़िया सा, बहुत थोड़ा सा थिकनेस है तो आप चाहे इसमें पानी मिला सकते हैं।
अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी जो paneer masala बचा हुआ था उसे मैं इसे ऐड करके फिर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। पनीर मसाला मिलाने के बाद थोड़ी सी कसूरी मेथी और चॉप्ड किया हुआ हरी धनिया इसे अच्छे से मिला के, ये देखिए हरा धनिया भी मिला दिया है, और अच्छे से मिला के इसे बहुत बढ़िया तरीके से मिक्स करना। कसूरी मेथी और हरा धनिया बीच बीच में आप मसालों में और तेल में भी मिलाते रहिएगा, जैसे कि मैंने किया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें थोड़ा सा मुझे गाढ़ापन लग रहा है तो मैं इसमें पानी ऐड करके इसे फिर मिक्स कर दूँगी। तो दोस्तों मेरी अदर वीडियोस मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उसकी लिंक आप मेरे चैनल पे या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप इसे जाके पूरी मेरी वीडियो देख सकते हैं। अब ये देखिए बढ़िया सा इसमें उबाल आने लगा है। अब इसमें थोड़ा सा मैं पनीर जो बचा के मैंने रखा था उसे हम क्रश करके पनीर को भी डाल देंगे। इसमें क्या ग्रेवी में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है और उसमें थिकनेस भी बहुत अच्छी आती है और पनीर का हमें स्वाद भी मिलता है। तो ये पनीर का मैंने क्रश करके इसे डाल दिया है। अब इसे हम बढ़िया सा मिक्स करके, ये देखिए अब इसमें मैं इसे दो से तीन मिनट ढक के पका लूँगी। दो से तीन मिनट के बाद देखिए बढ़िया सा कलर आ गया है, सब्जी ने मसालों ने तेल बहुत अच्छे से छोड़ दिया है। अब इसे आप सर्व कर सकते हैं नान के साथ, रोटी के साथ, चावल के साथ। वीडियो।